प्रियाग राज में सम्विधान सम्मेलल के दोरान राइब रैली से कांग्रेस सांसद राहूल गांधी ने सिर्फ मोधी को ही नहीं बल्कि मीडिया को भी निसाने पर लेते हुए जम कर फिर के लिए आपने कभी मीडिया में मोची का इंटर्वियू देखा है बस मेरे मेरे च अरेल पर नहीं आ रहा हूँ और साथ ही जिन तरकों के साथ राहूल गांधी ने मोधी और मीडिया के धागे खुले हैं वो काफी दिल्चस्प है राहूल गांधी ने कहा मीडिया में कभी भी मोची बढ़ाई पेंटर और प्लंबर जैसे लोगों को दिखाया नहीं जाता ह है जो सरकार में बड़े हिस्से पर बड़े ओदे पर हैं साथी राहूल गांधी ने कहा हमने इंडिया गटबंदन ने चुनाव में मोधी जी के 56 इंच को कमजोर कर दिया है मोधी जी का कांफिडेंस लूज हो चुका है और अब वो सीना तान कर नहीं सिर जुका कर चलते है और मोधी जी को सम्विधान को माथे पर लगाने पर भी हम लोगों ने इंडिया गटबंदन ने मजबूर कर दिया है आपने देखा होगा जो पहले नरेंद्र मोधी जी छाती फेला के आते थे जाले आपको यूँ आते थे अभ यूँ आते हैं चुनाओ में नरेंद्र मोधी जी की कॉन्फिडेंस को इंडिया गटबंदन ने खतम कर दिया वो मोधी जी मॉडल चलाने की कोशिच कर रहे हैं महराजा वाला वो शाहिंचा वाला मॉडल हमने मोधी जी को ये करवा दिया आप अपने आपको आप अपने आपको नौन बाइलोजिकल समझते हो कोनेक्शन समझते हो रौंग नंबर रौंग नंबर चुनाव के एकदम बाद ये मैंने कहा देखो हिंदुस्तान के किसानों ने मजदूरों ने सिर जुकवा के कॉंस्टिटूशन से मत्था लगवा दिया आपने कभी मीडिया में मोची का इंटर्वियू देखा है बस मेरे मेरे चैनल पर आ रहा है और किसी चैनल पर नहीं आ रहा है आप चाहे मोची हो, बढ़ाई हो प्लमर हो, धोपी हो कभी ने दिखेंगे और ये देश को चलाते हैं लोग और फिर मीडिया में कहते हैं भाईया मोधी ची गले लग गया सूपर पार बन गया कभी वो युक्रेन भागेंगे कभी रूज भागेंगे वो कभी गले लगेंगे और फिर भाईया सूपर पार बन गया मतलब कैसे बन गया, 90% लोग मतलब शामिल ही नहीं उसमें बेरोजगार है भूक लग रही है तो पूरा का पूरा मतलब डिसकेशन वो ही 10-15 लोगों में होता है वो ही आंकर है वो ही एक्सपर्ट है वो पाँचे लोग है वो ही बोलते रहते हैं एक दूसरे से और बाकी हिंदुस्तान देखता रहता है इसलिए ऐसे डिसकेशन बहुत ज़रूरी है